नमस्कार खब्रान देश बिल्टन विछ थोड़ा स्वागते मैं आँ हर प्रीत को और पहला पेश ने चोण विया खब्राँ परदान मंतरी नरेंदर मोदी यते बंगलादेश दी परदान मंतरी शेख हसीना आज वीडियो कांफ्रेंसिंग राही पारत बंगलादेश दोस्ती पाइपलाइन दा करन गे उद गाटन पारदी जी ट्वेंटी दी परदान गी हेट दूजे सिख्या कार्ज समूधी तिन दिना बैठा कमली सर्विच समाप्त तक्नीक दी वात्तोवा दवर्तो नहीं आउनलाइन सिख्या नो उत्शाहित करन दी लोड ते दिता जोर केंदरी मंत्री अन्राग सिंग ठाकुर ने कांग सियागू राहूल गांधी नू बिना शर्त माफी मंगन लई क्या केंदर सरकार ने देश पारविच नमे सैनिक स्कूल खोलन दी तजवीज नू दित्ती परवान गी ते पारत ने तिन एक रोजा क्रिक्ट मैचां दी लड़ी दे पहले मैच विच ऑस्ट्रेलिया नो पांच विक्टा नाल हराया ते हुन खबरां विस्सार नाल परदान मंत्री नरेंदर मोधी अते बंगलादेश दी परदान मंत्री शेख हसीना आज वीडियो कांफरेंसिंग राही पारत बंगलादेश दोस्ती पाइपलाइन दा उद्गाटन करनगे ए पारत बंगलादेश विचकार पहली अंतर सरहाद उर्जा पाइपलाइन ने जिस दी अनुमानत लागत 377 क्रोड रपे है इस विच बंगलादेश दा हिस्सा लागपाग 285 क्रोड रपे है जो पारत सरकार ने ग्रांट सहायता दे तहत खर्च कीते ने पाइपलाइन विच हाई स्पीड डीजल दी एक मिलियन मिट्रिक टान प्रती साल तोवाट वाई करन दी समरथाए एपाइपलाइन उतरी बंगलादेश दे सात जिल्यानों शुरू विच हाई स्पीड डीजल दी सप्लाई करेगी पारत दी जी ट्वेंटी दी परदान गी हेट दूजे सिख्या कार्ज समूधी तिन दिना बैठक कल अम्रिसर विच खतम हुई इस बैठक विचे सिख्या दे खेतर विचे दुनिया पदर ते खो जते ताल मेल वदाउंटे जोर दिता गया इस बैठक विचे जी ट्वेंटी मेंबर देशां समेत अठाई देशां दे प्रतिनीधा ने हिस्सा लिया इस इनाली, OCD, UNESCO अटे UNICEF दे प्रतिनीधी वी मीटिंग विचे शामिल रहे इना प्रतिनीधा ने सिख्या खेतर लेई G20 देशांवलों कीते जा रहे उपरालियां दी शिलागा कीती G20 के तहर शिक्षा मंतराले के लिए जो चार मीटिंग्स आयोजित किये जाने है उसमें से दूसरा जो सेकंड वरकिंग ग्रूप है वो आज उसकी मीटिंग विगत तीन दिनों से यहां पर चल रही है अमरिट सर एथिहासिक शहर है अर्स और्मस इाने है जहां वेट को नहीं हेस्ट मतराइब की च्रपाराइब लिओीन होता है इस दो च्रप्सांको आपरासिश्या थ्यू प्र यूर्डिवाथा परेद्टिसंग आशली उ सौल प्र दिन हैं We have had a very wonderful time here in Amritsar. We are very thankful for India's hospitality – oh yeah, it's very amazing. Especially the meeting has been very productive. I think it's been a great meeting and with a positive attitude. We all want to contribute and find common solutions. because the thing is that lately we are facing so many common problems in many fields of course but in the field of education and meetings like this can help us to share some valuable information. आलेक्यों आपनेश्वार अते पुर्नेश्वर अते पुर्नेविचोन वालियां सिख्या वरकिंग गुरूप दिया मीटिंगा व्च विचार वटांद्रा कीता जावेगा प्लाटफोर्म जो भारत सरकार की तरफ से पहल है डिजिटल एजकेशन में उसकी डिमनस्टेशन भी उनको से आभग कराया है तो उनका भी उसमें काफी रुची है कि इस इतनी लाट स्केल नंबर में हम यह कैसा डिलुवरी करा रहे हैं और आपको यह ग्यान होगा कि यह स्कूल तक को देखते हुए हम आगे यह विश्व इद्याले का भी प्रयास कर रहे हैं जो इसकी और एक्स्पैंड कर सकते हैं और स्कूल शिक्षा में अभी तक जो जितना चैनल है उसको और बढ़ाते हुए 200 चैनल में लाके हर एक प्रदेश का बाशा में हर एक सब्जेक स्तानिय बाशा में उसको उपलोट करवाने का जो प्रयास की है इसका भी हम उसको आपड़ करवाने हैं एक सवाल दे जवाब विच के संजय मूर्ती ने कहा के छेती ही एक डिजिटल प्लेटफार्म त्यार कीता जा रहे है यह सरा ही बच्चे अपना सारा रिकॉर्ड कि अकांटिंग फॉर होगा उसकी जो बार्क शीट है या ट्रांस्क्रिप्स में उसमें पूरा रिकॉर्ड हो जाएगा तो ताकि उसका जो बच्चा जबी फर्स्ट क्लास से लेके पीएशडी जब करेगा उसका पूरा डॉक्यमेंटेशन वो पूरा एक डिजी लॉकर में अगर अविल्बर रहेगा तो जो भी रिकॉर्टर है जो भी अकैडमी इंस्टिटुशन है जिनको ये बच्चों को रिकॉर्ट करना चाते है या एग्मिशन जेना चाते है वो पूरा डॉक्यमेंट होके देगा और ये सब एक डिजीटल रिजिस्ट्रेशन एक यूनिक आ शांतल दूर दशन समाचार अम्रिसर जीट्वन्टी समेलंस मागमा विचे शामिल होनले अम्रिसर पुझे वाखवाखवी देशान दे डेलिगेट्स ने काल मानवता दे अध्यात्मक केंदर साचखांट शीरीहरमंदर साहिब जी दे दर्शन दिदारे कीते एजोरान डेल शांतल देलिगेट्स ने पलाजा दे जमीन दोज हिस्से विच बने व्याख्या के इंदर विखे साचखंड शीरीहरमंदर साहिब अते सिख इतेहास सबंदी जानकारी हासल कीती शोमनी कमेटी बलों पलाजा दे ही इक विशेश हाल विच जी ट्वेंटी डेलिगेट्स नो शोमनी कमेटी दे परदान अते मैमरमलों सनमानित कीता गया शोम्री कमेटी दे परदान ने G20 डेलिगेट्स नू शिरी दर्बार साहिब दी महत्ता, मर्यादा अतेसी दांत बारे दस्धियां क्या कि ए अस्थान समुची मानुफता नू सांजी वालता दा संदेश दिन दाए, जिते दुनिया पारविचों लखान शर्दालो नात मसक हो शोम्री कमेटी दे परदान ने G20 डेलिगेट्स न अम्री सर्दी पावंतरती दे आउन लई तानवात कीता सूचना ते पर सारन मंतरी अनुराग सेंग ठाकुर ने कांगसी आगू राहुल गांदी नू दिते गई भ्याना ले बिना शर्द माफी मंगन लेके आई संसद पवंदे बाहर पत्तरकारानाल गालबात कर दे आउना क्या कि राहुल गांदी नू सदन दे नीमा दी जानकारी लैनी चाहिए वना राहुल गांदी वलोओ विदेश विचे दिते गई ब्यान नू निरा चूठ दस्या आज मैं इतने क्या सकता हूँ राहूल स्टैंड फॉर रेग्रेटफुल ओफुल हेटफुल अनग्रेटफुल लायर यह क्या है कि आप जूट बोलें बाहर और यहां पर आकर अपने आपको दिखाएं कि उस सदन से बड़े हैं संसत से बड़े हैं देश से बड़े हैं एक परिवार क्या सबसे बड़ा है उनको अनकंडिशनल अपॉलजी मांगनी चाहिए माफी मांगने की बजाए वो यह शर्त रख रहे हैं कि उनको यहां पर बोलने का मौकार देश पारविचिन्न में सैनिक स्कूल खोलन दी कीते जान तो बाद ही अजहे सैनिक स्कूल खोले जा सकनगे लोगसवा विच काली कर लिखती जवाब विच रख्या राजमंतरी अजह पाट ने किया कि फिलहाल सैनिक स्कूल सोसाइटी जहां रख्या मंत्राला ने 18 स्कूलां देनाल समचोते ते दस्खत कीते ने उनना दस कीते जान दे कुछ दिना बाद ए एलान कीता गयाई नोटि फिकेशन अनुसार पहले बैच दे अगनी वीर उमीधवारान दी उपरली उमर हाद विच पांच साल दी छोट दिती जाएगी किंदर सरकार ने हथियारबन बलाविच अगनी पत परती योजना दी शुरुड़ात किती सी इस योजना दा मकसद साड़े सारा उमरवर्ग ते 21 उमरवर्ग दे विचकाले नौजवानानों चार साल दे पार्ट टाइम कंट्रेक्ट आधार ते हत्यारबंद बलां विचे शामिल करना है एज़ी कलपना हत्यारबंद बलां विचे नौजवाना दी गिंती वदाण लई कीती गई है केंदरी कानून मंतरी केरेन रिजीजू ने लोगसबा ते सूबा विदान सबावादियां चोणा इकठ्यां करवांडा समर्थन करदे होई कहाए कि एसनल सरकारी खर्चे विच काफी बच्चत होवेगी लोगसबा विची क लिखती जवाब विचोना इस सबांद विच समिदान विच तर्मीम करन आते सारे स्यासी दलानों एक प्लेटफॉर्म ते लियां लेई आरे यां परमुख अडचना बारेवी दस्या उना क्या के लोग शिकायत कानून अते न्या विपाग नाल सबंदद संसद दीज थाई कमेटी ने चोन कमिशन समेत वाखवाख हितता आरकांदे सला मश्वडे नाल एस मुद्दे दी जांच कीती सी उना क्या के कमेटी ने इस सबांद विच को जसिफार शांकीती आने कानून मंतरी ने क्या किये मामला हुन अग्गों जांच लई कानून कमिशन नों पेज़ा गयाए ता जो एस लई रूपरेखा त्यार कीती जा सके उना क्या के इकोवार चोना करवाण नाल स्यासी धलां ते उमीदवारां दे चोना ब्यान विच वी काफी बच्चत रिजर्व बैंक दे गवनर शक्तिकांत दास ने प्रोसा दिताए के पारत दा वित्ती खितर स्थिर रहेगा उना दा ए ब्यान सिलिकॉन वैली बैंक दे बाम्द होंड दे बाद अमरीकी बैंकिंग परनाली विच जारी संकत दोरान आया है शक्तिकांत दास ने क्या के बैंकां लई ए महत्तपूरण एकियो समझधारी नाल संपती देनदारी परबंदन मजबूत जोखम परबंदन ते देनदारियां आते संपतियां विचे टिकाओ विकास नू यकीन नी बनाओन उना क्या के मौझूदा संकट विती पर नाली लई नीजी क्रिप्टो क्रंसी दे जोखमा नूवीज पश्ट तौरते धरसोंद आई उना प्रोसा देता के RBI ने जोखम परबंदन लई सारे लोडिन दे कदम चुके ने पारत दी G20 पर दानगी बारे गाल कर दे होए रिजर्ब बैंक दे गवर्नर ने दुनिया दियां वी सब्तों वड़े अर्थ चारयां दे समू द्वारा अमरीकी डॉलर विच आई वादे कारन उच्च कर्जा जोखम वाले देशां दी मदद करन लई वदेरे ताल मेर वाले अतना लई सद्धा देता उना क्या के G20 समूनू जंगी पदरते सब्तों वड़ पर बावित देशानू जलवायू परवर्तन लई वित परदान करना चाहिदाए पारत ने तीन निक रोजा क्रिकेट मैचां दी लड़ी दे पहले मैच वेच आस्ट्रेलिया नू पंच विक्टा नाल हरा देताए मुंबई देवान खेडे स्रेडिया मिच पारत ने टास जित के आस्ट्रेलिया नू पहलां बल्ले बाजी करन दा सद्धा देता महमान टीम पैमती ओवरते चार गिंदा विच इक सो अठासी दोड़ां ते सिमट गई मिचल मार्च ने इक आसी दोड़ां दी पारी खेड़ी पारत वल्लों मुहम्मद शमीते मुहम्मद सिराज ने तिन तिन विक्टा लईया जित लई 199 दोड़ां दा टीचा पारत ने 78 ओवरते पांच गिंदा नाल पांच विक्टा पिछे 191 दोड़ा मना के हासल का लिया लोकेश राहुले 55 तरते रविंदर जडेजा ने 55 दोड़ा मनाईया पंजाब विच कई थामा ते रुक रुक के हो रही बारिश कारण तापमान विच गिरावट आईये मौसम मैक में मताबक अमरिसर जिलंदर का पूर्थला गुर्दासपूर ते होर कई जिल्या मिच हलकी तो दर्म्यानी बारिश होई आज तड़क सार्तों ही कई थामा ते गरच चमकना तेज हवामा चलियां ते हलकी तो दर्म्यानी बारिश हो रही है मौसम विपाग अनुसार आंदे चौवी कंडिया दोरान वी तेज हवामा चलन ते कई थाई मीपैंडी संबाव नाए इस औरान गुर्दासपूर हलके विच पिछले दिना तो हो रही बे मौसमी बरसात ने गुर्दासपूर दे पिंड गुनोपूर विच किसाना दियां कई एकड़ फसला दा नुकसान कीता है इस नो लेके किसाना विच पारी चिंता दिखाई दे रही है पिड़त किसाना दा कैना है कि ओ छोटे किसान ने जिननने पैसे उदार लेके अपनियां फसला नो पाले आए पर बे मौसमी बरसात अते गड़े मारी कारण उनननो बड़ा नुकसान चलना पैरे आए उननने सरकार तो जल्द गिरदावरियां करवा के मौफजी दी मंग कीती है लम्यां पैया गियां सवागा फिर गया ते सरकार को मांग करने आभी एदा एड़ा खराबा एड़ा मालवा देटा जाए ते जनाली खबरनदाए बलेटन खतम हुंदाए आगया देओ नमस्कार